आप सभी विद्यार्थियों का इस चैनल पर हार्धिक स्वागत है इस टापिक में यूपी बोर्ड कलाश 10 बिश्य अंग्रेजी के माडल पेपर को बहुत ही आसान तरीके से समझेंगे या जो माडल पेपर है वह बोर्ड के द्वारा जारी किया गया है कि किस तरह से पेपर अंग्रेजी का आएगा तो वे बच्चे जो इस चैनल पर नहीं हों कि पर चैनल को सस्क्राइब कर लें तो आईए बिना रुके हम इसे सुरू करते हैं यहां देख लिजे जो टाइम है तीन घंटा पंद्रा मिनट जो मार्क है आपका मैक्सिमम वह सत्तर नंबर का है इसमें कुछ निर्देश दिये रहते हैं इसको आप समझ लीजे जैसे पहला है सुरूवात के जो पंद्रा मिनट है वह कंडिडेट को प्रस्पत्र पढ़ने के लिए निर्दारित है आल कोश्चन आर कंपलसरी सभी प्रस्ण अनिवार हैं इस कोश्चन पेपर इस डिवाइडेड इन्टू पार्ट या प्रस्पत्र दो भागों में बटा हुआ है ए एंड बी पार्ट एक कंसिस्ट आप 20 मल्टी च्वाइस कोश्चन करेंग वन मार्क इचे जो आपका पार्ट फ़स्ट यानि ए है उसमें कुल 20 बहुबिकल्पिय प्रस्ण दिये जाएंगे जो एक एक नमबर के होंगे उसको आपको हल करना है रीड दा कोश्चन वाइस इन इस्टू ड़क्सन जो प्रस्ण दिये गए है उसको आप ध्यान से पहले जो भी दिसा निर्जेश दिया रहे गा उसको पढ़ लेंगे और जो ओएमार में आपको उत्तर देना है उसे ओएमार में ही भरेंगे कुछ चीजों का ध्यान भी रखना है डू नाट इरेज कट आर यूज वाइटनर आन्दा ओएमार सीट इसमें इरेजर का परियोग ना करें ना ही काटें आप यूज वाइटनर ना ही वाइटनर का परियोग करें इसका उत्तर आपको ओएमार सीट पर देना है पार्ट B आपका है consist of descriptive type question पार्ट B में आपके वणात्मक परस्न होंगे mark are indicated against each question कौन सपरंद कितने नंबर का है उसी के सामने दिया हुआ है तो आईए अब हम पार्ट 1 को बहुत ही आसान तरीके से समझते हैं यहां जो आपका पार्ट first देखिए शुरू हुआ है इसमें आपका passage पूछेगा और उसी के नीचे तीन question पहले आप लोग इसको पलने read the following passage carefully या जो पैसे दिया गया नीचे पैसे दिया गया सावधानी पूरवक पढ़िए and choose the correct option of answer the question that follow जो नीचे प्रस्ण दिया गया उसका सही उत्तर दिजे तो यह आपको पैसे दिया रहेगा और नीचे आपके question दिये रहेंगे और इसी question जो आपका एक question रहेगा इसका उत्तर इसी passage में होगा तो पहला है we are unable to heard a sound if तो इस प्रस्ण का जो उत्तर होगा आप लोग मिला लीजिएगा बात होगा यानि यह भी है और यह भी है तो सही answer आपका होगा बात दूसरा आपका है that two stream are alike means stream position is better than stream negative it says of anything is not good we get almost the same result in what the situation all of the above तो इस प्रस्ण का उत्तर होगा option number C तीसरा देखते है which word in the passage is opposite of low तो opposite of slow का जो आपका यानि slow का उल्टा होता है वह है आपका है rapid माने तेज अगला है choose the correct option to answer the following question सही उत्तर को चुनना है जो नीचे लिद्धिया गया पहला I there with my parents will go, went, had gone या all यानि A, B, C are correct या तीनों आपका correct है तो चवधे का सही उत्तर होगा all A, B and C are correct अगला है if you want to know about new things you are कैसन, conscious, careless, curious तो इसका उत्तर होगा curious अर्थात जिग्यासू अगला है rearrange आपका आता है the following word clusters to make a meaningful sentence love my to share, tie, brother, his तो सरपतम rearrange माने होगा इसको सही करम में आपको लिखना है तो पहले इसमें हम लोग लिखेंगे my उसके बाद आपका आता है brother my brother उसके बाद आता है love तो यहां मिला लिजिए my brother love है कि इसमें तो पहले में नहीं है दूसरे में नहीं है तीसरे में है तो option number आपका C सही होगा सात्मा परस्न आपका पूछा गया है which are the following word is miss felt इसमें से एक अंग्रेजी एक word यानि सब्द दिया गया है जो spelling जिसकी सही नहीं है abundance, attendance, acceptance, acquaintance तो इस परस्न का आपका सही उत्तर जो है जिसमें miss felt है वह आपका होगा abundance अगला है he jumped the well to save the drowning girl in, into, from, out तो आठे में परस्न का उत्तर होगा in, to यहाँ देखिए फिर एक पैसेज दिया हुआ है read the passage given below choose the correct option to answer the question that follow नीचे जो परस्न दिया गया है वो उसी में से आपको यह जो passage है परस्न का उत्तर इसी में से छाट कर लिखना है तो पहला question है इन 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 इस पोयं दा डखलिंग और फादर स्वान सिम्बोलिस children and parents इन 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 मिस्टर की सिंग इन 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 नाइवोर इन क्लास इन इन स्कूल तो नवी परस्न का जो उत्तर आपका होगा इन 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 मिस्टर की सिंग जो मिस्टर की सिंग थे वे इसके अध्यापक थे यानि टीचर थे अगला है मिस्टर की सिंग है इस साइगनेड इन इन इस्टरा होमवर्क इरलियर भिकाज ही जो आपका दसमा परस्न है तो दसमें परस का जो सही उत्तर होगा वा होगा या बहुत अधिक बोलती थी जैसे इसकी मा बोलती थी अगला है ग्यारा सेरा चूज दा करेक्ट आसन टू एंसर दा फालोइंग कोश्चन नीचे जो प्रस्ण दिया हुआ उसका सही उत्तर लिखना मंडेला पासेड इयर्स जेल कितने बर से जेल थे तो सब लोग जानते कि जो मंडेला थे वाट टूंटी सेबन इयर्स थे जेल में महासीर इजिये फांड इन कूर्ग तो इस परस्ट का उत्तर होगा एलाज फ्रेस वाटर फिस ये या ए इसमाल या इसमाल ब्रेकिस या लाज तो सही उत्तर होगा एलाज फ्रेस वाटर फिस वे बच्चे जो चैटर को अच्छे से पढ़े होंगे वो बहुत ही अच्छे से कोश्चन को हल करते होंगे अगला है दा बस कंडेक्टर वा जे मैन तो सब लोग जानते हैं रूइड, जॉली, सेल्फिस या इस्ट्रेंग तो यह बहुत अधी मजा किया था जॉली अगला आपका है 14 और 15 दो कोश्चन दिया रीड दा गिबन इस्ट्रेक्ट एंड चूज दा करेक्ट आप्सन तू अंसर दा पाल्योंग कोश्चन सही उत्तर लिखना है तो इस परंच का सही आपका उत्तर होगा वा होगा Her parents The speaker is speaking like this because Amanda is an unreliable girl Amanda remains untidy instruction can make Amanda behave better He wants to scold Amanda तो 15 परंच का सही उत्तर होगा इस ट्रेक्ट आपका उत्तर होगा 16 से 20 तक दिया है परंचन Choose the correct option to answer the following question सही उत्तर आपको चुनना है It was a temptation to keep Tricky on as a permanent guest because Mrs. Pumphare did not want Tricky back Tricky did not create problem Tricky was not receiving recovering first Mrs. Pumphare sent a lot of a tables that the doctor enjoyed तो सही उत्तर इसका होगा Mrs. Pumphare sent a lot of a tables that the doctors enjoyed अगला है Anil Thart Hari Singh 2 Anil Thart Hari Singh 2 तो इस परंच का सही उत्तर होगा आपका Cook and write Cook, write, add number Write या Cook and add number तो सही उत्तर इसका होगा Cook and add number The book gifted to If right by his mother was The Trabble of Monarch Butterfly The History of Monarch Butterflies The Trables of Butterflies The Trables of Monarch Yaks तो आपका ठ्रामे परंच का सही उत्तर होगा The Trables of Monarch Butterflies अगला है विच आपदा Following Combination Discrise Matilda Rich, beautiful, fashionable Fascinable, ambition Middle-class, ambition Middle-class, satisfied Rich, dissatisfied, ambition तो नहीं समय परंच का जो सही उत्तर होगा हुआ Fascinable, ambition and middle-class Last परंच का है बिकल्प का भोली वास sent to school Because हर फादर फेल्ट कम्पलेटेट तो डू सो हर मदर वांटेड हर गो गेट एजुकेटेड Everybody else sent his daughters to school It was necessary for the marriage तो बीसमे परंच का सही उत्तर होगा It was necessary for her marriage उसके बाद आपका आता है Part B जिसमें आपको करना है Read the following passage And answer the given that follow इसमें भी आपके नीचे परस्ण दिये गए है और सभी परस्णों का उत्तर इसी में से छाट का लिखना है जैसे इसमें पहला जो दिया हुआ है परस्ण Whom does the statue of library represent? What is meant by the underlined portion? या जो underlined portion का है इसके बारे में लिखना है How did America collect money to install the states? Which word in the passage means requested? तो इन सभी परस्णों को उत्तर आप लोगों को इसी में छाट कर देना देख लिजिए जितने भी परस्णों में दिये गए है पाला, दूसरा, तीसरा, दोदो नंबर का और अंतिम वाला एक नंबर का उसके बाद आपका आता है चार नंबर का यहां देख लिजिए Write a letter to your elder brother who live in Delhi sharing your feeling about how you miss him at home अगर यह ना लिख पाएं तो आप लोगो लिख दीजिए यानि अपने बड़े भाई जो आपके दिल्ली में रहते हैं उनको पत्र लिखना है sharing your feeling about how to miss him कि आप घर पर रहकर उनको कैसे याद कर रहे हैं Write an application to principal of your college to complain that the water tank in the school are not being cleaner regularly आप एक परधाना चार को पत लिखेंगे कि बिद्याले में जो आपका water tank है वह साफ नहीं है या स्याफ उसकी लगातार सफाई नहीं होती है इसमें से एक लिखना है दोनों आपका application ही अच्छे से लिख दी एक application ही इसमें से हल करना है अगला आपका दिया हुआ है write a report of the craft इक सही बेशन in your school in about 1800 words नमबर का जिसको अम निवंद भी कहसे तकते हैं या एक article है इसको लिखेंगे देखिए hint यहां दिया रहता है जितने भी heading आपके होंगे वह दिये रहेंगे क्या क्या है when inauguration ceremony इक सही वीटेड़िट क्राफ्ट आइटम गेदरिंग अधर इस्टाल या ETC मतलब आदी अथवा यह ना लिख पाए तो इसको लिख सकते हैं इसमें क्या दिया हुआ देख लिजे look at the picture given below नीचे जो picture दिये गए इसको ध्यान पूर्वक देखिए taking close from it write an article on advantage and disadvantage of internet in about 18 से 100 वर यह internet के बारे में लिखना है आपका main heading होगा internet इसमें से सभी heading दिये हुए है online shopping, communication, pharma, social, alienation, cyber crime, internet radiation, online courses, entertainment यह आपके heading है heading में आप दो दो चर्चलनाई लिख दीजिए उसके बाद आपका आता है grammar से portion देख लिजे क्या है rewrite the following sentence the changing into indirect दो नमबर का change the following 25 में दो नमबर का punctuate the following दो नमबर का यानि इसको सही केवर करना रहा था translate the following into English इस चार नमबर का रहेगा तो इसको भी तयार करना बहुत ही जरूरी है अगला आपका दिया हुआ है या बहुत ही important जो आपका translation दिया हुआ है बहुत ही important है इसको आप अच्छे से हल कर लिजिए उसके बाद आपका आता है यहां पर देख लिजिए इन दोनों में से यह कही हल करना है उसके बाद आपका है अगला हाउ डिड वल्ली सेब मनी फार दा बस टिकट अथवा वाई वाज लैंचो आइंग्री विथ दा पोस्ट आफिस इंपलाईज क्यों गुस्से में हुआ था लैंचो अगला है इन दोनों में से यह कही करना है जो कि आपका साथ वर्ड में होगा चार नंबर करेगा उसके बाद आपका अगला प्रस्न होगा मेंसन ए फ्यू डिफरेंट बिटबीन ए टाइगर इंदा जू एंड टाइगर इंदा जंगल 40 वर्ड में लिखना है अथवा राइट फोल लाइन आफ ऐनी पोयम प्रेस्क्राइबेट इन योर सिलेबस जो आपके सिलेबस में हो और डू नाट कापी दा लाइन इसमें जो इस परस्पत्र में न दिया गया हो चाल लाइन का आपको कविता लिखना है उसके बाद आपका है आठमा परस्न राइट दा सेंटर आइडिया चालिस से पचास सब्दों में लिखेंगे अगला है उसके बाद आपका आता है दसमा परस्न देख लिजे उसके बाद आपका आता है इन दोनों का आता है परस्नों में से किसी एक का उतर देना है 16 word में वाट कूड हैब हैपनेड इफ माटिल्डा हैड नाट लाट्स दा नेकलेस अथवा सपोज यू आर भोली और नावू यू आर ए टीचर राइट अबाउट यूर फाइमली और चाइल्फूड और यूर परजेंड लाइफ के बारे में लिखना है तो यह है आपका यू पी बोर्ड क्लास 10th के विद्ध्यार्थियों का माडल पेपर है इसे आप अच्छे से तयार कल लें क्योंकि इसी तरह का आपका पेपर आएगा आप सभी विद्ध्यार्थियों का वीडियो देखने के लिए धन्यवाद